नमस्कार स्वागा थे आपका बिहार जारखंड के सबसे बड़े योट्यूब नूशनल लाइफ सिटीज में 2019 लोगस्वाद चुनाववों में करारी हार के बाद कॉंग्रेस प्रधेश अध्यक्ष राहूल गांदी ने हार की जिम्यदारी लिए और अपना इस्तीफा दे दिया है इस्तीफा देने के बाद 6 जुलाई को राहूल गांदी बिहार आ सकते हैं जिसको लेकर मुझफरपुर में एक मामला दर्च किया गया था कि किसी आतंगवादी को आप जी लगाकर संबोधित कैसे कर सकते हैं ये आपकी देशवक्ती पर सवाल उठाता है वहीं ऐसा माना जा रहा है कि मुझफरपुर में जब अगर वो पेश होने के लिए आते हैं तो कहीं न कहीं SKMCH का भी दौरा कर सकते हैं क्यूंकि पिछले दिनों मुझफरपुर में चमकी बुखार से लगभग 1.500 से भी जादा बच्चों की मौत हो गई है आपको बता दें प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी योग दिवस के दिन राची आते हैं और मुझफरपुर में SKMCH का दौरा नहीं करते हैं 1500 बच्चों की जाने चली जाती हैं और वो योग करके वापस चले जाते हैं लेकिन जब राहूल गांदी को 6 जुलाई को बिहार आने का जब मौका मिल रहा है जब उन्हें कोर्ट में पेश होना है तो कही न कहीं जब वो मुझफरपुर आएंगे तो ये कोशिश कर सकते हैं कि SKMCH में बच्चों को देखे जाकर उनका हाल चाल जाने ऐसा माना जा रहा है कि मुझफरपुर में तो पेश होंगे ही साथी साथ पटना में भी एक अवमानना मामले में वो भी पेश हो सकते हैं दरसल जब उन्होंने एक बयान दिया था कि देश के सारे पैसे लेके जाने वाले लोग मोदी ही क्यूं होते हैं उनका ये बयान था कि सारे मोधी चोर ही क्यों होते हैं और सारे मोधी पैसा लेके भागने वाले ही क्यों होते हैं तो इस बात पर सुशिल मोधी जो कि बिहार के उप मुखमंत्री भी हैं उन्होंने संग्यान लिया था उन्होंने इस पर मामला दज करवाया था तो ऐसा माना आ रहा है कि जब वो 6 जुलाई को बिहार आएंगे तो मुझफर पूर भी जा सकते हैं और पटना में भी वो पेश हो सकते हैं तो कुल मिलाकर 6 जुलाई को राहूल गांदी बिहार आ रहा हैं और स्थीफे के बाद वो पहली बार बिहार आ रहा है इस बात की पुष्टी कॉं प्रदेश किस और करवट लेती है देश दुनिया विहायर की हर छोटी बड़ी खबर के लिए आप बने रहें लाइव सिटीज के साथ खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए लाइव सिटीज और इन पर जरूर जाएं कैमरे के पीछे विकास हैं धन्यवाद